अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक से होंगे, अच्छे से होंगे। तो बेटा आज का जो लेक्चर है that is about limits and derivatives. Class 11th का ये चैप्टर नंबर 13 है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स, जो कि आपको ट्वेल्थ में भी पढ़ना है और जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी एक इंपॉर्टेंट लेक्चर है। तो डियर स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 1 से हम स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है डियर स्टूडेंट्स वो है कि इसमें यानी कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी है जिनमें हम डायरेक्ट लिमिट दे सकते हैं, मगर कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जिनमें हम कुछ स्टैंडर्ड लिमिट्स का यूज करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, that is limit x tends to 3, यानी क्वेश्चन है limit x tends to 3 x plus 3। तो डियर स्टूडेंट्स ये वाला क्वेश्चन यानी इसका जो हमें लिमिट है वो तो हमें इवाल्युएट करना है, और ये जो पहला क्वेश्चन है एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन इज अगर, अगर लिमिट एक्स टेंड करता है या x approaches to 3, then we have to determine the limit of this function which is a polynomial function. तो डियर स्टूडेंट्स इससे पहले आपको मैंने एक पॉइंट पढ़ाया था कि यानी जो पॉइंट आपको मैंने पढ़ाया था about the algebra of limits वो क्या है, अगर एफ और g these are two functions, और अगर, अगर ये दो फंक्शंस आपस में कनेक्ट होंगे प्लस से या माइनस से, प्लस से या माइनस से, इसी तरह अगर ये दो फंक्शंस, अगर दो फंक्शंस कनेक्ट होंगे इनटू से, यानी दो फंक्शंस के दरमियान इनटू की साइन है, और इसी तरह से अगर दो फंक्शंस के दरमियान कौन सी वाली साइन है, यानी डिवाइड की साइन, ये जो लिमिट है डियर स्टूडेंट्स यहाँ तो हम लिमिट अलग-अलग भी दे सकते हैं, यानी इसको हम लिख सकते हैं limit x tends to a f plus minus limit x tends to a g, यानी इसका हम अलग लिमिट दे सकते हैं और इसका हम अलग लिमिट दे सकते हैं। इसी तरह यहां क्या कर सकते हैं, यानी एफ का अलग लिमिट, एफ का अलग लिमिट, इसी तरह डियर स्टूडेंट्स जी का अलग लिमिट, जी का अलग लिमिट, यानी we have two functions, f is one function, g is another function, और हमें इसका लिमिट इवाल्युएट करना है तो हम कैसे करेंगे। तो मैंने डियर स्टूडेंट्स आपको बताया।
इसका हम अलग लिमिट दे सकते हैं, इसका अलग। इसी तरह यहां भी जब डिवाइड की साइन होगी तो हम अलग अलग लिमिट डिटरमाइन कर सकते हैं, यानी limit x tends to a f upon g. But keep in mind ये जो जी वाली फंक्शन है this should not be equal to zero. अच्छा, अब एक आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, एक सिंपल क्वेश्चन है, इसका लिमिटिंग वैल्यू आपको डिटरमाइन करना है, है ना। इसको हम क्या पढ़ते हैं, limit x tends to three x plus three. तो डियर स्टूडेंट्स अगर आप यहां चेक करोगे इन दो फंक्शंस के दरमियान कौन सी वाली साइन है, प्लस की, है ना। अभी मैंने पढ़ा जब बीच में प्लस हो, माइनस हो, इंटू या डिवाइड हो तो लिमिट हम अलग अलग दे सकते हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं यहां, limit x tends to three x plus, यहां क्या लिखेंगे, लिमिट x tends to three, यहां क्या है जिगर मेरा, यहां तो है थ्री। अच्छा ये क्या बनेगा, x के बदले क्या लिखेंगे, थ्री। तो डियर स्टूडेंट्स यहां क्या लिखेंगे, यहां तो लिखेंगे three because it is a constant function, यथ हेकि लिमिट कहें करित। तो इसको आप सिंपली सिंपलीफाई करेंगे, what we get, we get six. अच्छा अब इसका है dear students question number two. Question number two क्या है, question number two, question number two is limit x tends to, x क्या टेंड करता है डियर स्टूडेंट्स, एक्स टेंड करता है पाई, और हमें किसका वैल्यू डिटरमाइन करना है, x minus twenty two upon seven. तो डियर स्टूडेंट्स यहां क्या करोगे, सेम प्रोसीजर, सेम प्रोसीजर है, क्या है प्रोसीजर, हम क्या करेंगे, इसका अलग लिमिट, इसका अलग लिमिट, चूंकि यहां तो कांस्टेंट फंक्शन है इसलिए ये ते रोज लिमिटुक असर टोटल के। तो आपको क्या लिखना है, हम लिखेंगे limit x tends to pi, यहां क्या है एक्स, और यहां क्या है, यहां हम लिख सकते हैं twenty two upon seven भी। What it becomes, what it becomes dear students, it becomes x के बदले क्या लिखेंगे, पाई, पाई माइनस क्या लिखेंगे, twenty two upon seven. Dear students ये रहा क्वेश्चन नंबर टू। अब तो बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थ्री की, यानी क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है डियर स्टूडेंट्स, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री है यानी लिमिट, लिमिट अगर एक्स टेंड करता है, क्या टेंड करता है, नहीं ये आर है, एक्स नहीं है, R तो टेंड करता है one, we have to find the value of pi r square. This is question number three. तो डियर स्टूडेंट्स एक और पॉइंट का आपको दिमाग में रखना है, वो क्या है, अगर limit x approaches to a, के कोई कांस्टेंट है किसी फंक्शन के साथ, तो यहां हम क्या करेंगे, के को हम इस लिमिट के बाहर लिखेंगे, यानी ऐसे ऐसे limit x tends to a f of x. Then dear students हम यहां क्या करेंगे, इसी रूल का यूज करेंगे, हम पाई को लिखेंगे बाहर, फिर क्या बनेगा लिमिट, क्या बनेगा लिमिट, और क्या टेंड करता है वन, यहां क्या है r square, what it becomes, it becomes pi, r के बदले क्या लिखेंगे one square, what it becomes, it becomes dear students pi. अच्छा, अब रहा इसका क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स आपके लिए। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, question number four is limit x tends to x क्या करता है टेन फोर, और क्वेश्चन है dear students four x plus three, four x plus three और अपॉन में क्या है, अपॉन में एक्स माइनस टू, अपॉन में dear students x minus two. तो आप कैसे इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करेंगे? अभी मैंने बेटा आपको एक रूल पढ़ाया, यानी यह यमन दोन फंक्शन हुंद, एक फंक्शन जो है सह न्यूमरेटर्स मज, ब्याक डिनोमिनेटर्स मज, छना। अच्छा, what we have to determine, we have to determine the limiting value of this function. तो कैसे करेंगे हम इसको, कैसे करेंगे डियर स्टूडेंट्स? पहले हम न्यूमरेटर का अलग लिमिट देंगे और डिनोमिनेटर का, और डिनोमिनेटर का अलग लिमिट देंगे। What it becomes, it becomes limit x tends to 4, 4x plus 3। अच्छा, डिवाइड में क्या लिखोगे, limit, limit x tends to 4, it becomes x minus 2 dear students, है ना। अच्छा, अब लिमिट की बारी है, है ना, लिमिट की बारी, अब लिमिट की बारी है, चलिए 4 को ऐसे ही लिखेंगे, x के बदले x approaches to 4 plus क्या है जिगर मेरा 3, what it becomes, it becomes 4 minus 2, what becomes, it becomes 16 plus 3, और अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में आएगा 2। At last what it becomes, it becomes 19 upon 2। ये रहा डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 4। अब है क्वेश्चन नंबर 5, अब है dear students question number 5। Question number 5 क्या है, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, question number 5 is limit, limit x approaches to, x approaches to 1, what it is, it is x की पावर 10 प्लस x की पावर 5, x की पावर 5, फिर क्या है डियर स्टूडेंट्स, फिर है प्लस 1, और डिवाइड में क्या है, डिवाइड में डियर स्टूडेंट्स x minus 1। तो यहां क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, यहां क्या करेंगे हम, है ना, x तो टेंड करता है माइनस वन को, अगर x आसा जिगर मेरा ये टेंड करान वन तेल बनाई अनडिफाइंड इनडिटर्मिनेट फॉर्म, है ना, जो कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया। अच्छा चलिए न्यूमरेटर का अलग लिमिट देंगे, इसका अलग, इसका अलग। जब इसका देंगे ना dear students, what it becomes, limit x क्या टेंड करता है minus one, what it becomes x की पावर टेन प्लस, यहां भी अलग अलग लिमिट है ना, x क्या टेंड करता है minus one, what it is, it is minus one की पावर, अच्छा अभी मैंने लिमिट नहीं दिया, x की पावर फाइव प्लस है वन, अच्छा डिवाइड में क्या है dear students, limit, limit x क्या टेंड करता है minus one, what it is x, it is minus one, क्योंकि यहां तो लिमिट का असर नहीं रहेगा। अच्छा अब क्या करना है, x के वाले क्या लिखेंगे minus one minus one, why x approaches to minus one, और क्या आएगा, और आएगा टेन, और क्या आएगा प्लस, फिर क्या लिखेंगे x के वाले माइनस वन, अच्छा पावर में क्या आएगा फाइव और प्लस में डियर स्टूडेंट्स वन, अच्छा what it becomes minus one and minus one, what it becomes, it becomes one, it becomes minus one, it becomes one, है ना। अच्छा लास्ट में क्या लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स, लास्ट में क्या लिखेंगे, अपॉन में है minus two, this and this will cancel, what we get at last minus one upon two. यानी आपके साथ मैंने डिस्कस किया है कुछ क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर फाइव तक। तो डियर स्टूडेंट्स ये जो बाकी क्वेश्चन है अगले लेक्चर में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज, अस्सलाम।